सो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप किस तरह से अपने WhatsApp Account को वेरीफाई कर सकते हैं या व्हाट्सएप में अपने नंबर के लिए ग्रीन टिक वेरिफिकेशन को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों हम किसी भी बड़ी कंपनी का नंबर अपने मोबाइल में सेव करते हैं, जैसे कि फेसबुक का ऑफिशियल नंबर, यूट्यूब का official number, W H O means के वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का व्हाट्सएप नंबर अपने मोबाइल में सेव करेंगे तो उनका जो नेम होगा उसके साइड पर एक ग्रीन टिक आ जाएगा। इससे हमें पता लग जाता है कि ये एक वेरीफाइड प्रोफाइल है और ये इनका ऑफिशियल नंबर है। तो किस तरह से आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं।
तो आपने जस्ट क्या करना है कि अपने मोबाइल में व्हाट्सएप को ओपन कर लेना है। यहाँ पर सबसे पहले प्रूफ के तौर पर आप देख सकते हैं कि कुछ टाइम पहले मैंने फेसबुक के ऑफिशियल नंबर से बात की थी। यहाँ पर दोस्तों इस नंबर को मैंने अपने मोबाइल में सेव भी नहीं किया था, फिर भी ये अपने आप डिटेक्ट होकर फेसबुक बिजनेस के नाम से मेरे मोबाइल में सेव हो गया। इसके अलावा दोस्तों इसकी प्रोफाइल पर आपका जहाँ इसका नेम लिखा है, साइड पर आपको ग्रीन टिक नजर आता है। इससे हमें पता लगता है कि ये फेसबुक की ऑफिशियल प्रोफाइल है या फेसबुक का ऑफिशियल नंबर है। तो आप किस तरह से इस ग्रीन टिक के लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो आपने जस्ट क्या करना है कि अपने मोबाइल में एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है व्हाट्सएप बिजनेस, जो आपको प्ले स्टोर से मिल जाएगी या डिस्क्रिप्शन में मैं एक लिंक दे दूंगा। आपने सबसे पहले क्या करना है कि व्हाट्सएप बिजनेस पर अपनी प्रोफाइल क्रिएट करनी है और कुछ सेटिंग्स करनी है। बाद में जो ग्रीन टिक होगा वो आपको आपकी नॉर्मल व्हाट्सएप में भी मिल जाएगा। आपने जस्ट क्या करना है कि व्हाट्सएप बिजनेस को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपने अकाउंट क्रिएट करना है। आपने यहाँ पर नीचे एग्री एंड कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा कि आपके मोबाइल में कौन सी व्हाट्सएप पर किस प्रोफाइल पर और किस नंबर पर बनी हुई है। तो आपने जस्ट यहाँ पर यूज और सामने आपका नंबर होगा, आपने इस पर क्लिक करने के बाद कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद अलाउ के बटन पर क्लिक करने के बाद परमिशन दे देनी है। अगर दोस्तों ये ऑटोमेटिकली डिटेक्ट नहीं करता है तो जिस नंबर पर आप ग्रीन टिक वेरिफिकेशन चाहते हैं वो नंबर आपने लिखकर यहाँ पर व्हाट्सएप बिजनेस में अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपने जस्ट क्या करना है कि अपना नेम डालना है। उसके बाद कैटेगरी आपने सेलेक्ट करनी है कि आपकी बिजनेस की कैटेगरी क्या है। दोस्तों अगर आपका कोई बिजनेस नहीं है तो आप कोई भी कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हैं, बाद में हम इसकी सेटिंग भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं कोई भी अभी आर्ट एंड इंटरटेनमेंट को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर मैं नीचे नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर थोड़ी सी देर के लिए इंटरलाइजिंग होगी, हमें कहेंगे थोड़ा सा वेट कर लो, तो आपने यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेना है। उसके बाद आपके सामने ये ओपन हो जाएगा। आपने जस्ट क्या करना है, यहाँ पर नीचे आपने not now के बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर नेवर पर क्लिक करने के बाद डन के बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा व्हाट्सएप बिजनेस में। अब दोस्तों यहाँ पर आपने क्या करना है कि ऊपर की तरफ आपको तीन डॉट नजर आएंगे, आपने इस पर क्लिक करना है। फिर उसके बाद आपने सेटिंग्स पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपने बिजनेस टूल्स पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर ऊपर की तरफ आपको एक ऑप्शन नजर आएगा बिजनेस प्रोफाइल का, आपने इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों ऊपर की तरफ आपको पेंसिल का एक आइकॉन नजर आएगा, आपने इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहां पर मैं आपको बता देना चाहता हूं कि ग्रीन टिक वेरिफिकेशन उन्हें मिलती है जिनका कोई छोटा सा बिजनेस हो। अगर आपका बिजनेस नहीं है तो आपने परेशान नहीं होना है। मैं आपको अगर आपका बिजनेस नहीं भी है तो भी आपको ग्रीन टिक वेरिफिकेशन मिल जाएगा। उसके लिए आपने एक ट्रिक अप्लाई करनी है। यहां पर दोस्तों सबसे पहले आपने क्या करना है कि अगर आपका कोई बिजनेस है तो उस बिजनेस के नेम से आपने प्रोफाइल क्रिएट करनी है। लेकिन अगर आपका बिजनेस नहीं है तो आपने कोई भी चीज़ के यानी कि किसी भी नेम से आप प्रोफाइल क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि मैं लिखता हूं यहां पर जुनेद, उसके बाद मैं खान शॉप लिख देता हूं। चलो यानी कि शॉप लिखना जरूरी है। Junaid Khan शॉप लिखकर आप ओके के बटन पर क्लिक करेंगे और यहां पर कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो नेम होगा यानी कि जो बिजनेस नेम होगा वो चेंज हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहां पर जो नंबर था वो वही रहेगा। उसके बाद आपने डिस्क्रिप्शन डालनी है। उससे पहले दोस्तों नीचे आपको एक ऑप्शन नजर आएगा आपके बिजनेस का, आपने पेंसिल के आइकॉन पर क्लिक करना है और यहाँ पर अपना बिजनेस सेलेक्ट करना है। अगर आपका बिजनेस है तो ठीक है, लेकिन दोस्तों अगर आपका बिजनेस नहीं है तो आपने जस्ट क्या करना है, यहाँ पर लिखना है H O M E home लिख लेना है। और नीचे की तरफ आपको एक ऑप्शन नजर आएगा होम का, आपने इस पर क्लिक कर देना है और पिछला जो आर्ट एंड इंटरनेट इंटरटेनमेंट है जो भी सिलेक्ट किया हुआ था उसको कैंसिल करके आपने बैक की तरफ आ जाना है। उसके बाद दोस्तों आपने अपना जो बिजनेस सेलेक्ट किया है होम का, वैसे तो अगर आपने कोई बिजनेस सेलेक्ट कर लिया तो उसके बारे में डिटेल्स डाल दें, लेकिन अगर आपका बिजनेस नहीं है तो आपने होम सेलेक्ट करके यहाँ पर कुछ भी डाल देना है डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्शन में डाल देना, जैसे कि यहाँ पर आप यानी कि किराए पर देना चाहते हैं, कुछ भी देना चाहते हैं। वैसे आपको देने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि जो भी बंदा आपसे किराए पर लेना चाहेगा वो पहले आपको फ़ोन करके पूछेगा, तो आप ना कर सकते हैं कि अब ये कमरे अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में आप कुछ भी डाल सकते हैं, जैसे कि यहाँ डाल देते हैं, मैं यहाँ पर Junaid Khan ही लिख देता हूँ, चलो छोड़ें यार, अपना नाम लिख देता हूँ। उसके बाद आपने बिजनेस एड्रेस डालना है। बिजनेस एड्रेस दोस्तों यहाँ पर आपने अपनी सिटी डाल सकते हैं या इसके अलावा अपनी कंट्री डाल सकते हैं, अपना सूबा डाल सकते हैं, जो कुछ आप डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर फैसलाबाद लिख देता हूँ। फैसलाबाद लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे की तरफ आपने एक चीज़ यानी कि एक चीज़ आपने देखी होगी बिजनेस आवर्स, इसके सामने आपको पेंसिल का एक आइकॉन नजर आएगा, उस पर क्लिक करें, शेड्यूल पर क्लिक करें। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आप ऑलवेज ओपन रहने दें या बाय अपॉइंटमेंट ओनली पर क्लिक कर दें। यहाँ पर मैं ऑलवेज ओपन पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपने बैक आ जाना है। बैक आने के बाद नीचे की तरफ आपने अपना ईमेल एड्रेस डालना है। तो ईमेल एड्रेस तो आजकल बच्चे बच्चों को बनाना आता है और बच्चे बच्चे का होता है, तो यहाँ पर आपने कोई भी अपना ईमेल एड्रेस डाल देना है। तो मैं यहाँ पर अपना कोई भी ईमेल एड्रेस डाल देता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपने क्या करना है कि नीचे की तरफ आपकी कोई वेबसाइट है, नहीं है कोई टेंशन नहीं है, अगर आपकी कोई वेबसाइट है तो भी ठीक है, अगर आपका कोई छोटा सा यूट्यूब चैनल है तो भी ठीक है, अगर आपका कोई फेसबुक पेज है तो भी ठीक है। लेकिन दोस्तों ये नहीं है तो आप व्हाट्सएप का ग्रुप तो क्रिएट कर सकते हैं ना। तो आपने जस्ट क्या करना है कि अपना व्हाट्सएप का ग्रुप क्रिएट कर लेना है, उसके अंदर पंद्रह बीस लोगों को इन्वाइट करके उसका जो लिंक होगा वो आपने यहाँ पर डाल देना है। डालने के बाद दोस्तों अगर आपकी वेबसाइट ज़्यादा है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आप कुछ अबाउट ऐड करना चाहते हैं कि I am busy, I am ये, I am वो, तो आप ये ऐड करके ऊपर आपने सेव के बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर दोस्तों आपकी जो यानी कि जो ये सेव होगी तो फेसबुक आप, आपकी तरफ से फेसबुक वालों को रिक्वेस्ट भेज दी जाएगी कि इस बंदे ने व्हाट्सएप पर अपना बिजनेस क्रिएट कर लिया है। तो फेसबुक वाले क्या करेंगे, वो देखेंगे। अगर दोस्तों आपका जो बिजनेस है वो आपने डिटेल सही डाली होंगी तो वो आपको ग्रीन टिक वेरिफिकेशन दे देंगे आप पर भी और आपकी ओरिजिनल प्रोफाइल पर भी जो व्हाट्सएप पर है। लेकिन दोस्तों अगर वो नहीं देते हैं तो आप किसी और तरीके के जरिए या कोई और शॉप लिखकर ट्राई कर लेना। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी।